नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। दोस्तों, अगर हम खालिस्तानियों की बात करें तो ऑलरेडी मैंने कुछ दिन पहले न्यूज कवर किया था कि किस प्रकार से सभी के सभी खालिस्तानी छुप गए हैं। स्पेशली जब तीन टॉप खालिस्तानी कमांडर्स को पिछले 45 दिनों में मार गिराया गया था संदिग्ध हालात में, किसने मारा हमें नहीं मालूम, लेकिन जो भी है उनकी मृत्यु के बाद ये सारे के सारे खालिस्तानी सपोर्टर्स, आतंकवादी कहीं ना कहीं छुप गए थे। जिसमें से अगर आप देखें तो गुरपतवंत सिंह पन्नू भी कहा जा रहा था गायब हो गया है, गायब हो गया है, छुप गया है, महीनों तक छुपा रहा, यहां तक न्यूज यहां तक आ गई कि वो तो मर गया है। फिर अचानक से एक वीडियो आता है, कहता है अरे अरे जीते जी क्यों मार रहे हो, अभी तो हम जिंदा हैं और अभी समय है, अभी अभी जिंदा है, ऐसे मत बोलो। तो गुरपतवंत सिंह पन्नू तक भी इस प्रकार से छुपा हुआ रहता है, जो कि यूके से लेके यूएस से लेके ऑस्ट्रेलिया तक कहीं ना कहीं Khalistan वाला जो पूरी आइडियोलॉजी है उसको नई आग दे रहा है। अब यहां पे अगर आप देखें तो इस प्रकार से खालिस्तानियों के पास छिपने के अलावा अब कोई विकल्प नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि यूके ये वो भूमि है जो कि कई सालों तक इन खालिस्तानियों को यहां पर अगर आप देखें तो पाल पोस कर बड़ा किया गया है। यहां पर ये आइडियोलॉजी आज भी बरकरार है, जीवित है। अब उस भूमि को यानी यूके की जमीन पर खालिस्तानियों को अब सेफ्टी जो मिलती थी वो सेफ्टी छिनने वाली है। दोस्तों ऐसा लग रहा है मानो जैसे भारत की जो फाइनेंशियल क्लाउट है यानी आर्थिक दबदबा, जो जियोपॉलिटिकल क्लाउट है, जिसका फायदा भारत को उठाना चाहिए था, उसका सही इस्तेमाल पहले करना चाहिए था, अब जाके वो इस्तेमाल हो रहा है। क्या है ये पूरा न्यूज, आइए देखते हैं। तो दोस्तों नया न्यूज क्या हुआ है, आज का न्यूज आपको बता रहा हूं। आप देख सकते हैं 11 अगस्त का ये न्यूज है आपके समक्ष जो मैं ला रहा हूं। तो इसमें आप देख सकते हैं कहा जा रहा है Khalistani extremism on UK security ministers agenda. India visit में जब आ रहे हैं तो खालिस्तानी एक्सट्रीमिज्म पर भी चर्चा होगी। इसके सिवा अगर आप देखें तो इंडिया ने साफ-साफ कह दिया है डिपोर्टेशन पर बात होगी, इनको वापस भारत भेजें प्रो Khalistan एक्सट्रीमिस्ट्स। इसके सिवा आप अगर देखें तो यूके ने एक टेररिज्म के लिए, है ना, इसको कैसे डील करना है, कौन सा टेररिज्म, Khalistan टेररिज्म, उसको कैसे डील करना है, Khalistan एक्सट्रीमिज्म को कैसे डील करना है, उसके लिए एक फंड आवंटित किया है। तो क्या है ये पूरी न्यूज, आइए जानते हैं। पर उससे पहले इसको बेहतर समझने के लिए थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाते हैं। दोस्तों अगर आप यूके की बात करें तो वहां पर कई सालों से खालिस्तानी आतंकवादियों को पाल पोसकर बड़ा किया गया है। अब जाके ये इस प्रकार का दानव जैसा रूप ले लेता है। जब आप अगर देखें तो इंडिया का जो हाई कमीशन है लंदन में, इस वक्त जो आप तस्वीर में देख रहे हैं, वहां पे खालिस्तानी घुस जाते हैं और जाके भारत के तिरंगे को हटा देते हैं। और इसके बाद ये बात से इंडिया बड़ा नाराज हो जाता है और इंडिया टॉप यूके डिप्लोमेट को भारत में समन करता है, बुलाता है अपने पास और बोलता है क्या हो रहा है आपके देश में।
इतना ही नहीं, जितने भी फॉर्मर डिप्लोमेट्स होते हैं, इंडिया भी कहा जाता है, यही कहता है कि आप कुछ कर नहीं रहे, ये तो खुली हवा में जी रहे हैं, सांस ले रहे हैं, आप कर क्या रहे हैं इसके लिए। तो यहाँ पे पैरेलली इंडिया समझ जाता है यूके के साथ जब पाला पड़ा है तो उंगली सीधी नहीं रखनी होगी, उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी, तभी जाके घी निकलेगी। तो पहले सबसे पहले अगर आप देखें तो क्या करता है इंडिया, जो UK high commission new Delhi में है उसके बाहर से सिक्योरिटी हटा ली जाती है। ये जो बैरियर्स लगे हुए हैं ये सारे बैरियर्स हटा लिए जाते हैं। और इसी में अगर आप देखें ब्रिटेन, उसके हाथ पैर नीले पीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। ये आप देख सकते हैं गार्डियन में, ये अखबार में ये न्यूज कवर किया गया है। अगले ही दिन इंडियन हाई कमीशन के बाहर सिक्योरिटी तैनात कर दी जाती है, भारी भरकम सिक्योरिटी फोर्स खड़े हो जाते हैं। इसके बाद भी इंडिया एक बात जानता है, यूके से जब आप डील कर रहे हैं तो बात सिर्फ इतने में दाल हमारी नहीं गलने वाली। इसके बाद सुनिए क्या होता है। इस प्रकार की न्यूज सामने आने लगती है। ये अगर आप देखें तो न्यूज का जो सोर्स है ब्रिटेन से ही, ब्रिटेन की ही मीडिया इस प्रकार का न्यूज डालने लगती है। ये देख सकते हैं इंडिपेंडेंट में आता है, India stops talks on UK trade deal. India UK के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर चर्चा चल रही थी। यहां पे आपको बता देता हूं, अभी भी इस पर न्यूज आ रहा है। कैसे मैंने कहा फाइनेंशियल क्लाउड, आर्थिक दबदबा का इस्तेमाल किया है भारत ने, अभी आपको समझ आएगा। तो यहां पे आप देखिए इंडिया यूके के बीच में एफटीए पर चर्चा हो रही थी, लेकिन ऐसा न्यूज आता है कि इंडिया ने तो स्टॉप कर दिया, कहा कि जब तक आप लंदन एम्बेसी पे जो अटैक हुआ है उस पर आप एक्शन नहीं लेंगे तब तक भूल जाइए India UK FTA. British media छोड़िए, रशियन मीडिया स्पुतनिक में भी आपको यह देखने मिलता है। ये economic advocacy group comments on reports about India disengaging from FTA talks with UK. इसके अंदर जाएंगे तो यही न्यूज मिलेगा कि खालिस्तानी सेपरेटिस्ट पर एक्शन लीजिए वरना इंडिया यूके एफटीए भूल जाइए। इस पर चर्चा होती है, काफी दिन तक बात होती है, न्यूज ये बना रहता है। फिर अगर आप देखें तो जब बात हो जाता है, यूके मान जाता है, तो ये न्यूज सामने आ जाती है। इंडिया कहता है ना ना ऐसा तो कुछ नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं, हमने कहा कि एफटीए पर इसलिए बात नहीं हो रही क्योंकि आप खालिस्तान वाली खालिस्तानियों के खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे, वो तो इसलिए बात नहीं हो रही क्योंकि एफटीए टॉक्स में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं जिन पर बात अटकी हुई है। तो ये वाली दलील दी जाती है। इंडिया कहता है कि ना ना ये हम ऐसे हरकत नहीं करते, इकोनॉमी के साथ उसको हम क्यों लिंक करेंगे। इंडिया साफ साफ इस न्यूज को हटा देता है। लेकिन एक बात समझ आ जाती है, मैसेज जो है लगता है मानो जैसे यूके को कन्वे हो जाता है कि अगर आपको हम अपना लॉन्ग टर्म पार्टनर देख रहे हैं तभी तो एफटीए कर रहे हैं ना। एफटीए का जो एक्चुअल इंपैक्ट आता है दोस्तों 10-15 साल में प्रॉपर तरीके से आना शुरू हो जाता है। तो वो इंपैक्ट तभी आएगा जब आप हमारे लॉन्ग टर्म पार्टनर है। लॉन्ग टर्म पार्टनर आप तब होंगे जब हमारे आपके सिक्योरिटी इंटरेस्ट भी अलाइन करेंगे। ऐसा तो हम नहीं चाहेंगे कि हमारे यहाँ पे जो सिक्योरिटी इंटरेस्ट को ब्रीच कर रहे हैं आप उनको परिचय दें, आप उनके यहाँ उनको बड़ा किया जाए, पाला जाए और इस प्रकार का दानवकार रूप ले लें वो। हम तो ये कभी नहीं चाहेंगे दानव जैसा रूप आपके यहाँ लेके खालिस्तानी आतंकवादी भारत को अशांत करें।
तो अगर आप ये चाह रहे हैं तो हमसे एफटीए भूल जाइए, क्योंकि हमारे लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट अलाइन नहीं कर रहे। इन शॉर्ट यही मैसेजिंग की जाती है और उसके बाद इंडिया ये मैसेजिंग कन्वे करके कुछ इस प्रकार का न्यूज आता है कि नहीं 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 ऐसा नहीं है, एफटीए पे बाकी वजहों से चर्चा नहीं हो रही है। अब यहां पे अगर आप देखें तो तीन दिन पुराना न्यूज आपके सामने ला रहा हूं। यूके और India nearing a free trade agreement. Free trade agreement जो इंडिया और यूके के बीच में हो रहा है, लगभग फाइनल पूरा का पूरा उसमें चर्चा होनी है लगभग हो चुकी है और ये पता चल रहा है कि अब इस साल के अंत तक माना जा रहा है एफटीए शायद साइन भी हो जाए। और वहां पैरेलली जो हमारे सिक्योरिटी इंटरेस्ट हैं, ये देखिए तीनों न्यूज जो आपको स्टार्टिंग में बताया था, Khalistani extremism on UK security minister's agenda. दूसरा देखिए इंडिया सीक्स डिपोर्टेशन, खालिस्तानियों को डिपोर्ट कीजिए। तीसरा UK announces new funding to deal with Khalistani extremism. इससे ये पता चलता है कि अब जब एफटीए भी हो रहा है, पैरेलली मानो जैसे खालिस्तानी एक्सट्रीमिज्म पे भी यूके बात करने के लिए मान गई है। तो अब क्या नया हुआ है न्यूज में, आइए अब इसी पर चर्चा करते हैं क्या नया है। पर उससे पहले दोस्तों आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा, हम आपके लिए लेकर के आए हैं उड़ान बैच, जिसमें 900 से अधिक घंटे लाइव क्लास के हैं, live answer writing, notes making है। इसमें आपको 10 मेंस और 40 प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज मिलते हैं, टॉपर्स क्लासेस मिलते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस कवरेज है, free mains mentorship interview guidance है। दोस्तों आप देख सकते हैं 17 अगस्त से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, 8420 रुपए में इस वक्त उपलब्ध है, क्योंकि फ्रीडम फेस्टिवल सेल हमारा चल रहा है। यूज द कोड KC10 और मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पे एक नंबर आपके सामने रखा गया है। कुछ भी आपके मन में सवाल है, क्या आपको मिल रहा है, क्या क्या नहीं है, कोर्स में क्या है, इस नंबर पर निश्चिंत होकर आप कॉल करें और मुझसे जुड़ सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों Udaan GS and optional combo है। यहां पे अगर आप देखें तो आपको ये ऑप्शनल के हमारी फैकल्टीज है जो ये सारे ऑप्शनल कवर कराएंगी। इस बैच में आपको ये तो पूरा मिलेगा ही मिलेगा, साथ में ऑप्शनल भी कवर कराया जाएगा, कंप्लीट कराया जाएगा। दोस्तों ये आपको मिल रहा है 14,315 रुपए में, कंप्लीट जीएस कंप्लीट ऑप्शनल। आप KC10 code का इस्तेमाल करें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा, एनरोल जल्दी से कर लें। इसके सिवा दोस्तों पाथफाइंडर पास आपके लिए हम लेकर के आए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं केवल चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में दो साल तक जितना भी पाथफाइंडर पे कोर्स आता है, फिर वो जीएस का हो, ऑप्शनल का हो, फिर वो एमसीक्यू बेस्ड सिलेबस कवरेज का हो, जितने भी प्रकार के कोर्स होते हैं, एनसीईआरटी कोर्स है, वो सब की हर बैच की दो साल में जो भी आ रहा है वो सब आपको अवेलेबल हो जाएगा। आप निश्चिंत होके जुड़ सकते हैं। यूज द कोड KC10, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट में लिंक मिलेगा, चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको ये मिल जाएगा। तो अब सवाल उठता है दोस्तों, यूके सिक्योरिटी मिनिस्टर जैसा आप यहां पे तस्वीर में देख रहे हैं, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के साथ हैं हमारे। तो ये अब जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है टॉम ट्यूगेंडहाट। तो टॉम ट्यूगेंडहाट अगर आप देखें तो इंडिया आए हुए हैं, तीन दिन के विजिट पर हैं। एक्चुअली इंडिया में जी ट्वेंटी का एंटी करप्शन मिनिस्टीरियल मीटिंग हो रहा है। ये थोड़ा पहले आके बाकी काम भी निपटा रहे हैं, जिसमें ये क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो यहां पर आके national security adviser Shri Ajit Doval ji से मिलेंगे। वहां पर जाके कहा जा रहा है बहुत अहम चर्चा होनी है, जिसपे किस पे होनी है, तो प्रो Khalistan एलिमेंट्स जो यूके से ऑपरेट कर रहे हैं, है ना। यहाँ पे अगर आप देखें तो डोवाल जी ने पॉइंट आउट कर लिया है यूके से, इस पर तो चर्चा करनी है, ये प्रो Khalistan एलिमेंट्स को अब यूके को अलाउ नहीं करने देना है, इनको फर्दर पालने और बड़ा करने। तो यहाँ पे साफ साफ ये टुगेंडहाट भी कह चुके हैं कि हम तो कमिटेड हैं, हम इंडिया के साथ काम करेंगे हर प्रकार के एक्सट्रीमिज्म को के अंत के लिए, वो किसी भी रूप में एक्सट्रीमिज्म आए उसके खिलाफ हम इंडिया के साथ कोऑपरेट भी करेंगे, इंडिया के साथ लड़ेंगे भी। इसके सिवा अगर आप देखें तो डिपोर्टेशन की भी बात हो रही है। पिछले महीने की बात है, श्री डोवाल और श्री जय, श्री जयशंकर दोनों ही अपने यूके काउंटर पार्ट से मिले थे और उनको अर्ज किया था कि आप उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने हमारे हाई कमीशन पे अटैक किया है उनके खिलाफ स्ट्रॉन्ग पब्लिक एक्शन लें, उनको डिपोर्ट करें, उनको भारत भेजें, हम करते हैं, हम अच्छे से खिदमत करेंगे हमारे मेहमानों की, कृपया करके भेजें। इसके सिवा अगर आप देखें तो ये डिमांड पर भी अब वापस से जोर दिया जा रहा है टॉम ट्यूगेंडहाट के साथ कि इसको भी फुलफिल कीजिए। अब तक ये सब डिमांड है जो आपके सामने रखा गया है। यहां पे क्या डिलीवरेबल जो साफ-साफ देखने मिल रहा है वो है funding. UK security minister Tom Tugendhat ने अगर आप देखें तो एक करोड़ रुपए की फंडिंग की है, जिसके द्वारा यूके में जो प्रो Khalistan एक्सट्रीमिज्म है उसको खत्म करने के लिए काम किया जाएगा। इसके सिवा ज्वाइंट एक्सट्रीमिज्म टास्क फोर्स, ये ज्वाइंटली काम करेंगे प्रो Khalistan जैसे टेररिज्म को, टेररिज्म को, एक्सट्रीमिज्म को खत्म करने के लिए। साथ साथ अगर आप देखें तो माइग्रेशन रिलेटेड चैलेंजेस जो है उसके खिलाफ भी काम करेंगे। दोस्तों यहाँ पे बार बार प्रो Khalistan एक्सट्रीमिज्म कह रहे हैं क्योंकि यूके का जो बयान है वो एक्सट्रीमिज्म ही कह रहा है। अब तक Khalistan टेररिज्म वाला शब्द देखने नहीं मिल रहा है, प्रो Khalistan एक्सट्रीमिज्म शब्द पे ही उनका पूरा जोर है। खैर फिलहाल के लिए तो एक्सट्रीमिज्म ही कह रहे हैं, हम इसको टेररिज्म मानते हैं। इसके सिवा दोस्तों यहां पे आपको बताना चाहूंगा तो इससे यह पता चल रहा है कि आने वाले दिनों में UK is definitely not safe for Khalistanis. जो खालिस्तानियों को सपोर्ट मिलता था यूके से वो अब नहीं मिलेगा। यहां पे दोस्तों अगर हम पिछले कुछ दिनों की बात करें तो पिछले छह महीने में चार टॉप खालिस्तानी कमांडर्स जो थे अलग-अलग जगह पे मारे गए। यहां पे आप देखिए हरदीप सिंह निज्जर, इनको पार्किंग लॉट में गोली मारा गया। यहां देखिए परमजीत सिंह पंजवार, ये निकले थे वॉक पे पाकिस्तान में, लाहौर में, वहां पे वॉक पे इनको गोली मारा गया। ये अवतार सिंह खांडा, इसकी बात अगर हम करें तो ये डायरेक्टली इन्वॉल्व था हमारे हाई कमीशन में, जो कि कहीं ना कहीं आप देखें वहां पे जो हमारे ध्वज को उतारने का प्रयास किया गया और हाई कमीशन में जो अटैक्स हुए उसमें ये डायरेक्टली इन्वॉल्व था। वैसे तो कहा जाता है ये नेचुरल डेथ इसकी हुई है, यूके में हॉस्पिटल में था जिस वक्त इसकी मृत्यु हुई है, कहा जा रहा है कैंसर से मृत्यु हुई है, लेकिन ऐसे भी रिपोर्ट्स आ रहे हैं कैंसर अभी डिटेक्ट हुआ था, इसको पॉइजन देके मारा है, तो ये न्यूज आया है। वैसे ही आप यहां देख रहे हैं हैप्पी पीएचडी जॉब हैप्पी नहीं है, क्योंकि अब ये अगर आप देखें तो यही पाकिस्तान में था और इसको वहां पर ही मारा गया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। तो इस प्रकार से कई आतंकवादी हैं जिनको मारा गया है। तो इससे एक बात तो क्लियर हो रही है, यूके अब सरकार तो खालिस्तानियों को सपोर्ट करना बंद कर रही है, लेकिन एक बात तो तय है, खालिस्तानी कहीं भी हो, कोई भी जगह अब उनके लिए सेफ तो रहा नहीं है। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कहना चाहूंगा, अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, इसके सिवा इस वीडियो को शेयर करें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, हर तीन में एक स्टूडेंट जिन्होंने एग्जाम क्लियर किया उनमें से हर तीन में एक अनअकैडमी से जुड़े हुए हैं, वो सभी विद्यार्थी जिन्होंने एग्जाम क्लियर किया है। दोस्तों ये इसलिए हो पाया क्योंकि हम क्वालिटी एजुकेशन पर कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। अब यही क्वालिटी एजुकेशन आपके लिए हम बहुत ही अफोर्डेबल रेट पर लाए हैं, केवल आठ हजार चार सौ बीस रुपए में। सत्रह अगस्त से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, जैसा आप देख सकते हैं। आठ हजार चार सौ बीस रुपए में नौ सौ से अधिक घंटे लाइव क्लास के मिलेंगे, जिसके द्वारा कंप्लीट सिलेबस आपका कवर करवा दिया जाएगा। कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज है, free mains mentorship interview guidance भी आपको मिल रहा है, टेन मेंस के टेस्ट सीरीज, चालीस प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज मिल रहे हैं। इसके सिवा अगर आपको ऑप्शनल भी कवर करवा लेना है तो बेस्ट है, क्योंकि कंप्लीट जीएस कंप्लीट ऑप्शनल इससे अफोर्डेबल रेट पे ये क्वालिटी आपको नहीं मिलने वाला। आप देख सकते हैं केवल चौदह हजार तीन सौ पंद्रह रुपए में लाइव क्लासेस, आंसर राइटिंग, उड़ान का पूरा बैच भी मिलेगा, कंप्लीट ऑप्शनल भी मिलेगा। यूज द कोड के सी टेन। इससे पहले ही ऑफर समाप्त हो, नीचे दिए गए फोन नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं, जल्दी से जाएं जाके कॉल करें, और ऑप्शनल बैचेस आप चाहें तो इंडिविजुअली भी ले सकते हैं। इसके सिवा एनसीईआरटी बैच है छह हजार एक सौ दस में, NCERT plus comprehensive GS batch है ग्यारह हजार सात सौ उन्यासी में। नीचे दिए गए नंबर पर आप जरूर कॉल करें। इसके सिवा दोस्तों यहाँ पे पाथफाइंडर पास है, जिसमें दो साल तक जितने भी पाथफाइंडर के कोर्स आए हैं आपको चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में उपलब्ध हो जाते हैं। Use the code K C ten, make sure इसका फायदा उठाएं। साथ साथ दोस्तों हमारी ये पर्सपेक्टिव सीरीज है, इसको भी जरूर देखें और हमें हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर फॉलो।